उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में हिंदू महासभा के नेता रणजीत बच्चन की हमलावरों ने गोली मारकर हत्या कर दी है और ऐसे में अब हमारे साथ हैं स्वामी चक्रपाणि जी, हिंदू महासभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष। स्वामी जी, जिस तरह से उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ और वहाँ पर एक गोली मारी गई है हिंदू महासभा के नेता, आपके सहयोगी भी रहे, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मैं आपको बताना चाहता हूँ, जिस तरह पिछली बार हिंदूवादी नेता कमलेश तिवारी की हत्या कर दी गई, हमारे पूर्व प्रदेश अध्यक्ष भी हो रहा है। अब उसके बाद रणजीत बच्चन जो हमारे उत्तर प्रदेश के कार्यकारी अध्यक्ष थे, उनकी हत्या बेरहमी से कर दी गई। ये निश्चित रूप से ये एक तो जहाँ सरकार की कमजोरी है, शासन प्रशासन की कमजोरी, एजेंसियों की कमजोरी है, जब जबकि जबकि उनको खतरा था, वो हिंदूवादी कार्य करते थे, हमारे साथ आकर के हिंदू राष्ट्रगीत और जब हमने उनको कार्यकारी अध्यक्ष बनाया था तो उस दौरान, लेकिन अभी कुछ दिन पहले, बीस पच्चीस दिन एक महीना पहले उनसे हमारी जो बात हुई तो बोले स्वामी जी हमारे उत्तर प्रदेश में खतरा बहुत है, लेकिन सरकार कुछ ये सुन नहीं रही है। तो कहीं ना कहीं आप ये देखो, जो <laughs> बीजेपी या संघ से जुड़ा हुआ नहीं है, हिंदूवादी है, उन पे हत्याएं हो रही है, उनकी हत्याएं हो रही है, हिंदू महासभा के लोगों की हत्याएं हो रही है। वो टारगेट जो इस्लामिक आतंकवाद, जो कट्टरपंथी है, वो जानते हैं कि ये ये इनको तो ना सरकार से सुरक्षा दे पाती है, ना कोई इनका तो है नहीं, तो इसलिए इन पे अटैक कर देते हैं, आसानी से कर देते हैं। तो ये कहीं ना कहीं जहाँ केंद्र में और प्रदेश में हिंदूवादी कथित रूप से सरकार है और वहाँ पे हिंदू महासभा के लोगों का बार बार अटैक होना, तो ये तो बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है। मैं इसकी जितनी निंदा की जाए कम है और सरकार की नाकामी का परिणाम है। हम सरकार से मांग करते हैं, एक तो मुख्यमंत्री जी खुद वहाँ जाए और मुख्यमंत्री का पूरा पहले भी जो मुख्यमंत्री जी खुद ही योगी जी हिंदू महासभा से जुड़े रहे, उनके अवैध पूज्य अवैध नाथ जी महाराज, पूज्य दिग्विजय नाथ जी उसके अध्यक्ष रहे हमारे हिंदू महासभा के, तो इनको विशेष व्यवस्था देनी चाहिए। लेकिन कहीं ना कहीं सरकार नाकाम हो रही है हमारे हिंदूवादियों को सुरक्षा देने में, हिंदूवादियों को जो वो करने में, और अपराध चरम पे है और आतंकवाद चरम पे है। जिस प्रकार से आप देखो कमलेश को भी आए और बेदर्दी से काट दिया, तो अब इसका तो अभी निकलना है क्या है। सर, मैं चाहता हूँ सरकार जल्द से जल्द पर्दाफाश करे, कौन लोग थे, क्यों मारे हैं और क्या है। लेकिन हमें जहाँ तक आशा है कि निश्चित रूप से इस पे कट्टरपंथी इस्लामिक आतंकवाद ही जिम्मेदार होगा।
स्वामी जी, अक्टूबर में कमलेश तिवारी भी हिंदू महासभा के नेता हैं, उनकी जो आपने बताया उनकी भी उस दौरान जो गोली मारकर हत्या हुई थी, आपको लगता है कि ये दोनों घटनाओं में कुछ सिमिलरिटी है, कुछ किस कौन है?
हाँ, क्योंकि कमलेश तिवारी भी हिंदूवादी वो थे और हिंदूवादी पे आ, आ, काम करते थे। हमारे ये रणजीत बच्चन जी भी कट्टर हिंदुत्व पे काम करते थे, धर्म। और सबसे बड़ी बात यह है कि अभी हम लोगों ने, अभी हमारी 22 तारीख को राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक हुई हिंदू महासभा का, उसमें हमने प्रस्ताव पास किया था कि पूरे देश में नागरिक संशोधन बिल का, सीए का समर्थन कर रहे हैं गाँव स्तर तक, तो उसमें उन्होंने भी किया था, बच्चन जी ने पूरे प्रदेश में वो किया गया था, तो भी हिंदूवादी। आप देखो कहीं ना कहीं हमें लगता कहीं ऐसा तो नहीं कि नागरिक संशोधन बिल के समर्थन का परिणाम है, ऐसा तो नहीं कि सीए का समर्थन का परिणाम है, सरकार के साथ आने का परिणाम है कि कट्टरपंथियों ने वो कर दिया। तो ये सब विषय जांच करने का है और ये इसका इस सामने आना चाहिए जल्द से जल्द।
स्वामी जी, एक सवाल अब दिल्ली से भी आ जाता है कि दिल्ली में बीते दो दिनों में जो दो गोलीकांड, एक जामिया के बाहर और एक कल शाहीन बाग में भी एक गोली चलाई गई, हवा में गोली चलाई गई, कहीं ना कहीं नाराजगी दोनों तरफ कुछ ज़्यादा बढ़ गई है, क्या ये कारण हो सकता है सरकार की तरफ से प्रयास नहीं किए जा रहे बातचीत के सुलझाने के, ये सब चीज़ें आप मानते हैं क्या इसका?
नहीं, मैंने तो सरकार से मांग भी किया कि आप 200 जब बीजेपी के सांसद दिल्ली में चुनाव प्रचार को आ सकते हैं और अभी संसद चल रहा है, जब तमाम लोग सांसद यहाँ पे हैं, तो प्रधानमंत्री मोदी जी को तत्काल दो लोग महिलाओं को कम से कम नियुक्त कर देना चाहिए जो सांसद हैं, चाहे वो साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर को कर दो, चाहे स्मृति ईरानी को, दोनों को कर दो, वो जाके कम से कम बैठी हुई बहनों को समझाए तो कम से कम ये गतिरोध तो खत्म हो, कम से कम उस रोड जो जाम है जिस पर लोगों का आवागमन प्रभावित होता है उस तो खत्म हो। अब जब चुनाव प्रचार में 200 आपके एमपी लग सकते हैं तो दो लोग वहाँ पे नहीं जा सकते, दो किसी महिला सांसद को नियुक्त कर दो, जाके समझाएं और वो ख़त्म कराएं किसी भी तरीके से। क्योंकि देखो, हम तो पूरी तरह समर्थन में है सरकार के नागरिक संशोधन बिल सीएए पे, लेकिन फिर भी हम चाहते हैं कि इस तरह की चीज़ें ठीक नहीं है। जो भी देश में लोकतांत्रिक तरीके से, संवैधानिक तरीके से बैठा हुआ है तो हमारा हिस्सा है ना। अब उनको, अब आप सिचुएशन आप ऐसे कर दो, कन्फ्यूजन कर दो, जनता कोई परेशानी हो रही है, तो ये ठीक नहीं है। सरकार को तत्काल इस पर नियुक्ति करनी चाहिए, दो लोगों को अपने प्रतिनिधि भेजने चाहिए और उनको बात करके और उसको समाप्त कराने चाहिए।